असलाव अलेकुम प्यारे बच्चो आज हम मदमुन रियाजी का सबक सिक्के और नोट के बारे में मज़िद मालूमात थासिल करें बच्चो दिखाए गई तस्वीर में हमें कुछ सिक्के और चंद नोट नज़र आ रहे हैं उपर हमें चार सिक्के नज़र आ रहे हैं जिन में एक रुपे का सिक्का दो रुपे का सिक्का पांथ रुपे का सिक्का और आखिर में दस रुपे का सिक्का नज़र आ रहे हैं इसी तरह नीचे हमें एक रुपे की नौट, दो रुपे की नौट, पांत रुपे, दस रुपे और आखिर में बीस रुपे की नौट नज़र आ रही है अब यहां इस दूसरी तस्वीर में हमें एक कॉलम नज़र आ रहा है जिसमें चन्द चीजे और उन चीजों की कीमते सिखों की सूरत में हमें सामने दिखाई दे रही है चलिए देखते हैं हम पहड़ी जो शक्टल है हमारे पास पहड़ी जो चीज है हमारे पास यहाँ पर वह एक कलरेंद का पाकेट है जिसकी कीमर 5 रुपए के 2 सिक्के हमें दिखाई दे रहे है इस तरह इस कलर पेन के बैकेड की कीमर 10 रुपए होगी नीचे हमें एक पतंग नजर आ रही है जिसके सामने हमें 5 रुपए के 2 सिक्के और 2 रुपए का 1 सिक्का नजर आ रहा है इस तरह इस पतंग की कीमत बारा रुपे होगी नीचे हमें एक गुबारे की तस्वीर नजर आ रही है इस गुबारे के सामने इनकी कीमत सिपकों की सुरत में दिखाई दे रही है यहाँ पर गुबारे के सामने दो रुपे के चार सिपके हमें नजर आ रहे हैं और एन रुपे के दो सिक्के नजर आ रहे इस तरह इस गुबारे की कीमत दस रुपे होगी अच्छा तो बच्चो आज हमने सबक सिक्के और नोट के तसबूर को समझा है